स्वागत है बचों यह हमारा second part verb action verse का यह हमारा second part है देखें क्या कर रही है यहां क्या चल रहा है काट रही है अपने बड़े भाई को काट रही है she is biting her brother कातना अच्छी बात है क्या नहीं कातना बुरी बात है कातना अच्छी बात है नहीं कातना बुरी बात आप अपने भाई बैयन को काटते हो क्या are you biting your brothers and sisters your friends no हम नहीं कातते मैं नहीं कातता हूँ I will not bite मैं नहीं कातती हूँ I will not bite girls will say how the burger boys will say मैं नहीं कातता हूँ I will not bite मैं नहीं कातती हूँ girls will say मैं नहीं कातती हूँ लड़की क्या कर रही है लड़की क्या कर रही है लड़की काट रही है, छोटी लड़की काट रही है, छोटी लड़की अपने भाई को काट रही है, रहा रही shows that the sentence is in present continuous tense, ठीक है, रहा रही लड़की काट रही है, अब क्या देखने जा रहे हम मारना कैसे मार रहे हैं देखे दोनों मिलकर उस आदमी को मार रहे है मारना अच्छी बात है क्या मारना अच्छी बात है to beating others is a good habit no good habit it's not a good habit this is not a good habit so क्या कर रहे है आदमी क्या कर रहे है आदमी मार रहे हैं since there are two आदमी मार रहे हैं रहा is for boy रही is for girl रहे is for plural boys plural masculine मारना आदमी मार रहे है क्या कर रहे है आदमी आदमी मार रहे है आप मारते हो क्या are you beating no नहीं मैं नहीं मारता हूं boys will say how the girls will say मैं नहीं मारते हूं girls you say girls you say very good मैं नहीं मारती हूं बहुत अच्छा बहुत अच्छा बच्चों आप लोग बहुत अच्छे हैं golden gates के बच्चे बहुत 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 अच्छे हैं ना किसी को मारते हैं इंगें किसी को काटते नहीं थी गुस्सा नहीं करते हूं very good बहुत अच्छा चले next slide में देखते हैं क्या कर रहे हैं लोग whyiona क्या कर रही है कुछ पका रही है् क्या पका रही है दाल पका रही है शेयर पकानाивать मिल्स to cook not mix cook, पकाना का मतलब है माता जी पका रही है माता जी खाना पका रही है cooking, पकाना, cooking आप क्या कर रहे हो? आप क्या कर रहे हो? if I am asking you, what are you doing? you how to say, boys will say, boys and girls you how to say, I am cooking, how will you say? मैं पका रहा हूं, boys will say girls will say, मैं पका रही हूं मैं पका रहा हूं, boys मैं पका रही हूं, girls मम्मी जी पका रही है mommy is cooking पापाजी पका रहे हैं, फाओधर is cooking, ठीक है, पकाना, पकाना means to cook, C, काटना, one more काटना, we saw there, biting, this काटना is cutting, that काटना is biting, this काटना is cutting, क्या कर रहे हैं पर, what are they doing, केक काट रहा है, लड़का केक काट रहा है, यह न, if you say, आप क्या कर रहे हैं, what are you doing, मैं केक काट रहा हूं, boys will say, how the girls will say, मैं केक काट रही हूं, I am cutting the cake, मैं केक काट रहा हूं, मैं केक काट रही हूं, boys say, very good, now girls say, very good, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, next, चले, अगला क्या है हमारा, action words, देखते हैं, परोसना, sorry, बच्छों, देखे, कैसे परोस रही है, बहुत जल्दी, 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 जैसे फांक रही है, परोसा ऐसा नहीं जाता है, न, परोसना means to serve, परोसना means to serve, servings should not be done like this, sorry, I didn't get any other pictures for the, this gif picture, okay, I got this only, I searched a lot for a good picture, but I didn't get, okay, परोसना means to serve, क्या कर रही है, परोस रही है, खाना परोस रही है, लड़की खाना परोस रही है, the girl is serving the food, when I ask question to you, how you will say, आप क्या कर रहे हैं, boys will say, मैं खाना परोस रहा हूं, girls will say, मैं खाना परोस रही हूं, ठीक है, परोस रहा हूं, boys परोस रही हूं, girls, परोस ना परोस ना, is to serve, ठीक है, ओके, नेक्स्ट क्या है, पकड़ना, to hold, पकड़ना, to hold, लड़के ने क्या पकड़ा हुआ है, लड़के ने एक हाथ में, जूस पकड़ा हुआ है, और एक हाथ में, बर्गर पकड़ा हुआ है, है ना, आपके हाथ में, आपने क्या पकड़ा हुआ है, अभी, Now, आपने क्या पकड़ा हुआ? What you are holding in your hand? Pencil, Notebook. मैंने Pencil पकड़ा हुआ है. मैंने Pencil पकड़ा है. मैंने Note पकड़ा है. Now, you are having a Note and Pencil in your hand, isn't it? Pen also. मैंने कलम पकड़ा है. आप क्या कर रहे है? मैं कलम पकड रहा हुँ. Boys will say. Girls, मैं कलम पकड रही हुँ. This juice, मैं शर्बत पकड रहा हुँ. मैं शर्बत पकड रही हुँ. पकड़ना means to hold. पकड़ना means to hold. बोलना, to talk, to speak. बोलना, to talk or to speak. पकड़ रहा है? आदमी क्या कर रहा है? आदमी बोल रहा है. आदमी क्या कर रहा है? Since he is a आदमी मेल रहा According to the noun Whether it's a feminine or the masculine This रहा रही will change Okay आदमी क्या कर रहा है? आदमी बोल रहा है आप क्या कर रहे हो? मैं बोल रहा हूं Boys will say Girls how will you say? मैं बोल रही हूं Understand? रहा रही रहा is for boy रही is for girl मैं बोल रहा हूं मैं बोल रही हूं ठीक है? समझ में आ रहा है बच्चों आपको Next ये क्या है? डांतना Scolding डांतना When you do some mistake Your father and mother will scold you Hasn't it? So always scolding is also not good You should not scold When you are doing mistake Parents are scolding Okay But when your father and mother Will ask Mobile phone from your hand You will be scolding Is it? Are you scolding? No You are all a very good children आप डांते नहीं है न डांतना बुरी बात है डांतना अच्छे बात है? बुरी बात है नहीं डांतना बुरी बात है क्या कर रहा है लड़का? लड़का डांत रहा है आप क्या कर रहे हूं? मैं डांत रहा हूं Boys will say Girls मैं डांत रही हूं मैं डांत रहा हूं I am scolding मैं डांत रही हूं I am scolding Girls ठीक है? और next क्या रहा हमारा? आँ देना To give लेना To take देना To give लेना Take देना लेना पिर से आएके देख रहे हैं आप देंगे देखना He will give ना देना लेना अब ये दो भाई Krishna दो मखन दो दो ये दा लेना देना लेना ठीक है? देना means to give लेना means to take Krishna क्या दे रहे हैं? मखन दे रहे Krishna क्या दे रहे हैं? मखन दे रहे Krishna is a respected word that's why रहे not रहा रहा is for masculine singular not respected and here Krishna is a respected word because he is a god रहे Krishna दे रहे हैं? ना you have to take away this ना you have to take only the verb action देना Krishna दे रहे हैं? मैं ले रही हूँ I am laying I am taking okay I am taking मैं ले रही हूँ देना to give लेना to take आप क्या करे हैं? मैं दे रहा हूँ boys मैं दे रही हूँ girls आप क्या ले रहे हूँ? आप क्या करे हूँ? मैं ले रहा हूँ boys girls मैं ले रही हूँ ठीक है? next खोलना to open खोलना to open लड़की क्या कर रही है? लड़की दर्वाजा खोल रही है don't take this ना you have to take only the verb words ना खोल लड़की क्या कर रही है? लड़की खोल दर्वाजा खोल रही है लड़की क्या कर रही है? लड़की दर्वाजा खोल रही है आप क्या करें हो? मैं दर्वाजा खोल रहा हूँ बॉइस विल से मैं दर्वाजा खोल रही हूँ गर्स विल से मैं दर्वाजा खोल रहा हूँ मैं दर्वाजा खोल रही हूँ जब कोई गेस्ट आते हैं हमारे घर में आप क्या करते हो? दर्वाजा खोलते हो है न you are opening the door isn't it is it okay शाम को क्या करना चाहिए 6 बजे के करीब 6 to 7 बजे के करीब during the evening hours 6 to 7 hours what you have to do you have to shut down the door or else all the mosquitoes will come inside isn't it we are all shutting the door during those times evening hours यहां तो सब मच्छर अंदर आ जाएंगे बहात अच्छा लड़की हमें welcome कर रही हम चलें इनके घर shall we go to her house she is calling us shall we go हम जाएं क्या ठीक है बहात अच्छा चलो next क्या है हमारा next verb है बंद करना to close बंद करना to close now I said evening hours we have to close the windows and the doors otherwise the mosquitoes will enter inside हना बंद करना लड़की क्या कर रही है learn the question verse also बेटा कैसा question पुछना आपको how you have to ask the question लड़की क्या कर रही है what she is doing लड़की खिड़की बंद कर रही है खिड़की means window लड़की खिड़की बंद कर रही है the girl is closing the window आप क्या कर रही हो मैं खिड़की बंद कर रहा हूँ boys मैं खिड़की बंद कर रही हूँ girls ठीक है बंद करना बंद कर रहा हूँ बंद कर रही हूँ बच्चों धन्यवाद बच्चों बंद कर रहा हूँ